जेहिन दोस्तो रक्षित खन्ना के इस चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो कल मेरे पास एक मैंशनर्स का फोन आया उन्होंने मेरे को बताया कि सर आपने एक फॉर्मूला बताया था एरियर कैलकुलेट करने का 52.26 ये 52.26 कहां से आया किस तरीके से इसे कैलकुलेट करा गया है दोस्तो ये फॉर्मूला कोई छोटा मोटा फॉर्मूला नहीं है ये एक मैजिक फॉर्मूला है जादूई फॉर्मूला जिसमें आपको कुछ करने की जुरत नहीं है सिरफ इस फॉर्मूले को यूज़ करके आप अपना जुलाई 2019 से डिसंबर 2022 तक का area निकाल सकते हैं और रूपी 2 का आपको computer पे बैठने की जुरत नहीं है आपको calculator यूज करने की जुरत नहीं है आपको page पे लिखने की जुरत नहीं है आपको 6-6 महने का difference लेके area calculate करने की जुरत नहीं है यानि सिरफ एक formula और दोस्तो मुश्किल से 5-10 seconds, 15 seconds इसमें आपका पूरा area calculate हो जाता है दोस्तो इसे मैं बोलता हूँ magic formula काफी pensioners में मुझे phone किया काफी पूछा दोस्तो कि ये formula बना कैसे है किस तरीके से इसमें क्या चीज़े यूज होई है जिसकी वज़े से विर्कुल सही area निकल के आ जाता है दोस्तो मैं आपको बताता हूँ जैसा आपको बता है 52.26 दोस्तो ये formula है area calculate करने का यानि जुलाई 2019 से दिसमबर 2022 सक का दोस्तो अगर ऐसा formula हमें आगे मिल जाये कहीं यानि कुछ change हो जाये इस formula में ना ही calculator, ना ही computer, ना ही इतना सारा time 5-10 second में, 15 second में सारा कुछ समाधान बस आपको पुरानी pension और नई basic pension पता होनी चाहिए बस दोस्तो अब देखिए ये formula बना कैसे increase in pension यानि जितना आपका बड़ा pension में plus 41.17 फिर 1.31 फिर plus 1.34 अब दोस्तो ये क्या चीज़ है दोस्तो इस formula में DA include है यानि जुलाई 2019 से दिसंबर 2022 तक का यानि कितने कितने DA उसमें लगे है, तब आपका पूरा exact सही area निकल के आए दोस्तो अब देखिए हैं यापे 17% DA फिर 31% DA फिर 34% DA फिर 38% DA दोस्तो ये DA इसमें include हुए है फिर into कितरे महिने का area है दोस्तो आपका जुलाई 2019 से दिसंबर 2022 सक्का 42 महिने का तो दोस्तो यहाँ पे यूज हुआ 42 यानि 42 months अब दोस्तो old basic और new basic इसका difference यानि कितना amount बड़ा आपका पुरानी pension से और नई pension के बीच का difference फिर multiply ये वाला formula 52.26 और दोस्तो आपका area हाजिर हो जाएगा exact area आपका बिल्कुल सही area टोटल area निकल के आजाएगा दिसंबर 2022 सक्का दोस्तो अगर आपको भी नहीं पता किस तरीके से ये formula यूज हुए तो नीचे आप मुझे comment कर सकते हैं बहुत ही दोस्तो जबर्दस formula है magic formula है और मैं भी ये use कर रहा हूँ फिर मैं आपको समझा रहा हूँ increase in pension प्लस 41.17 1.31 1.34 फिर ब्रेकेट बंद फिर प्लस 1.38 फिर दोस्तो multiple 42 months दोस्तो ये 42 months total area का है यानि 42 महिने का area 17% दिये 31% दिये 34% दिये 38% दिये तो दोस्तो इस तरीके से ये formula ये use हुआ मैंने आपको समझा दिया वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को like करें और दोस्तो चैनल को subscribe पर सकते हैं Thank you so much